हलो दोस्तो स्वागत है आपका सिवनिया कीचन में तो चलिए आज हम पूरी बनाने वाले हैं पूरी बनाने चलते हैं तो दोस्तो पूरी बनाने के लिए मैंने यहां एक कटोरी आटा लिया है इसे हम पहले गूत लेंगे पूरी के लिए थोड़ा सा सक्त आटा गूतेंगे ज्यादा सक्थ नहीं, जैसे हम रोठी पराठा के लिए आटा गुथते हैं, उससे सक्थ आटा गुथे हैं. मेरा आटा गुथा गया है, हम इसे 15 मिनट तक आटा सेठ लिए रख देंगे, तो अब 15 मिनट हो चुका है, आटा सेठ हो चुका है, तो अब इसे एक बार और मिला लेंगे, अब हमें इसे बॉल्स बनाने हैं छोटी छोटे, चलिए लोईया काट लेती हूँ मैं, तो मैंने 12 बॉल्स काट के तियार कर लिए हैं, इन बॉल्स को आप अपने हाथों से इस तरह का सेफ दे दे, चलिए मैं पूरी के लिए आटा बेल लेती हूँ, दोस्तों पूरी के ग बॉल्सेफ देने के लिए इसे आप हर साइड से थोड़ा थोड़ा इस तरह से बेल लीजिए, यहाँ पर मैं पर्थन लगा के बेल रही हूँ, चाहे तो आप पर्थन लगा के बेल सकते हैं, चाहे तो आप तेल लगा के भी बेल सकते हैं, तो इसी अस्टेज तक पूरी को बेलेंगे ज्यादा बड़ा नहीं करेंगे तो देखिए मैंने सारे बेल के त्यार कर लिए हैं तो चलिए इसको छांते हैं तो मैंने गैस को आउन कर लिया है मैं अब इसमें तेल डाल रही हूं कर गैस को आप हाइफ लेम पर रखें तेल को थोड़ा देरी गरम होने देंगे मेरा तेल गरम हो चुका है कि हमकी तेल गरम है अब हम इसमें धिरे धिरे पूरी डालेंगे इस तरह हम इसे एक बर प्रलट देंगे जब पूरी इस तरह फूल जाए तो हम पूरी को निकाल देंगे इसी तरह मैं सारी पूरियां बना लूँगी अगर तेल आप ज्यादा यूज कर रहे हैं तो आप सुर्यात में ही आप चरपाच पूरी डाल सकते हैं देखे दोस्तों मेरे सारी पूरियां बनके त्यार हो चिक्कियां खाने के लिए वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सेर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो मिलती हूँ आप सब के साथ एक नई वीडियो में आप सेफ रहे हैं खुस रहे हैं खुस नाबाटियें प्रेल देन बाई बाई बाई